आप।
पाँच सौ रुपये में आपको घर तक पहुंचा के देंगे। ये पाँच सौ रुपये में एक बार नहीं, हम हजार बार बोलेंगे कि पाँच सौ रुपये में घर तक पहुंचा के देंगे ये मिनी वेडर आपको।
जी। नमस्कार दोस्तों, आपका मैं भुवनेश शर्मा अपने YouTube channel शक्तिशाली किसान पर सभी का स्वागत है। किसान भाई आज आया हुआ हूँ जयपुर गुलाबी नगरी और यहाँ पर आपके देख रहे हैं पावर वीडर, जिन्हें मिनी पावर वीडर, छोटे पावर वीडर भी कहते हैं, और एक से एक हैवी मॉडल आपके सामने रखा हुआ। और किसान भाइयों को आज की वीडियो में पाँच सौ रुपये में पावर वीडर घर तक पहुँचता हुआ मिलेगा। और किसान भाइयों, क्या कंपनी का नाम है, जो कंपनी के सर हैं वो हमारे साथ जुड़े हुए हैं, सबसे पहले उनसे परिचय करते हैं।
नमस्कार किसान भाइयों, मैं अजीत सिंह राठौड़ जो किसान एग्रोमैक्स कंपनी की तरफ से आपके लिए लेके आया हूँ मिनी वेडर।
जी।
जो मिनी वेडर है आपको मिलेंगे सबसे सस्ते और ज़बरदस्त मिनी वेडर मिलेंगे आपको। छोटे से और बड़े मिनी वेडर, एक नहीं अनेक प्रकार के मिनी वेडर मिलेंगे। यहाँ को आपको सस्ता भी मिलेगा और अच्छा भी मिलेगा और दमदार पावर वीडर मिलेगा, जिसका नाम है mini weeder, power weeder, Chhotu tractor के नाम से भी जानते हैं। तो पहला हमारा मिनी वेडर है, सबसे बेस्ट लुकिंग में है, फोर स्ट्रोक मिनी वेडर के नाम से जाना जाता है, जो हमारे को मिलेगा ये फोर एच पी का मिनी वेडर है।
जी।
ये मात्र आपको पाँच सौ रुपये में घर तक पहुंचा के देंगे।
जी।
पाँच सौ
वीडियो में बोल रहा हूँ किसान भाइयों, आज पाँच सौ रुपए में घर तक पहुंचने वाला मिनी पावर वीडर जो कंपनी के सर हैं वो आपको बता रहे हैं।
शर्मा जी, आपको मिनी वेडर है, इसका फोर स्ट्रोक जो इंजन है, ये हमारा फोर स्ट्रोक इंजन है और इसको जुताई करने के पर्पज़ से या सब्जी के पर्पज़ से ले सकते हैं, गुड़ाई करने के, बागवानी।
जी। जी।
और जिस किसान भाई के पास में ज़मीन छोटी है या कम है या फिर बजट कम है, उसके अकॉर्डिंग ये छोटे ट्रैक्टर आप अपना ले सकते हैं और अपना एक ट्रैक्टर का मालिक बन सकते हैं।
जी।
जो ट्रैक्टर आपको काम करने में असमर्थ हो जाते हैं, जहाँ ट्रैक्टर नहीं पहुँच पाते हैं, वहाँ पे ये आपका काम भी करेगा और आपके पैसे की बचत भी करेगा।
जी। किसान भाइयों, आज सर ने बता दिया जहां तक बड़ा ट्रैक्टर नहीं पहुंचता वहां पर ये मिनी वीडर बहुत अच्छा काम करने वाला है।
जी।
अब बात करते हैं जैसे किसान भाई सब्जी की खेती करता है उसमें कैसा काम करने वाला है सर?
ये सर आप सब्जी की खेती से नहीं, यहाँ पे आप हर प्रकार से काम कर सकते हैं, चाहे सब्जी की में लो, चाहे गार्डन में लो, बागवानी में लो, या किसी आप किसी लोन बढ़ाने के लिए या तैयार करने के लिए हर तरीके से हर एंगल में यूज कर सकते हो इसको आप।
अच्छा, बात करते हैं जैसे निराई गुड़ाई किसान भाई इससे करता है, वहाँ बाद में घास तो नहीं रहेगी खेत के अंदर?
ये सर जो आपने ये ब्लेड देख रखी है, ये जो इसकी ब्लेड है ये हाइड्रोलिक सिस्टम से बनाई गई है और इसका डिज़ाइन इस तरीके से तैयार किया गया है कि आगे की तरफ नुकीला है, जो आप नॉर्मल मिट्टी में भी जुताई करो, चाहे अगर बिना जुताई किया हुआ बंजर खेत है उसमें भी आप इसकी जुताई कर सकते हो।
जी। जी।
ये आराम से जुताई करेगा और मिट्टी को निर्मल, जैसे बिल्कुल मिट्टी सॉफ्ट हो जाती है, भुरभुरीली होती है, उस जो राजस्थान की मिट्टी होती है रेतीली बोली जाती है, उसकी तरह हर मिट्टी को ये सॉफ्ट करके आपको खेत में जुताई करके दिखाएगा।
अच्छा, बात करते हैं इसके जो ब्लेड की बात कर रहे थे, ब्लेड इसका कम बढ़ती हो जाता है, जैसे किसान की फसल होती है छोटी बड़ी, तो इसमें हो सकता है सिस्टम नहीं?
जी। ये सर इसकी जो लेंथ है ये 18 इंच की है। अगर आप इसको एडजस्ट करना चाहते हैं तो आप साइड से चार ब्लेड हटा सकते हैं, और अगर इसको आप छोटा करना चाहते हैं तो इसमें आप 12 इंची का रोटावेटर का जो सेट होता है वो भी आपको मिल जाएगा।
जी। अच्छा। जी।
तो इसमें आप 12 इंची का रोटावेटर भी लगा के जुताई कर सकते हैं, जैसे गोभी में करना चाहें।
अच्छा। जी।
और अगर बड़ी आपकी लेंथ है जैसे गन्ना है या और किसी फसल में करना चाहते हो तो लगभग अट्ठारह इंच की लेंथ होती है, चौड़ाई होती है जो फसल की, उसमें आप इसकी जुताई कर सकते हैं।
जी। अच्छा, जुताई करते समय इसकी गहराई कितनी होगी?
अगर जुताई के टाइम पे अगर बात करते हैं तो पाँच से छः इंची की गहराई होगी। अगर निराई गुड़ाई की बात करते हैं तो सात इंची तक इसकी डीप में लेके जाएगी ये ब्लेड है।
अच्छा, अब बात करते हैं इसकी खपत की, पेट्रोल की खपत क्या रहने वाली है सर इसके?
देखिए अगर पेट्रोल की अगर खपत की बात करते हैं तो इसकी खपत आएगी 500 से 600 ग्राम के अंदर। जो जुताई आप करोगे तो 500 से 600 ग्राम आएगा।
अच्छा।
अगर आप नॉर्मली खरपतवार को निकालते हैं तो प्रति घंटे का 500 ग्राम का पेट्रोल लेगा ये।
अच्छा।
एक घंटे में 500 ग्राम तेल लेगा और आराम से आपकी एक घंटे तक जुताई करेगा ये।
अच्छा, अब बात करते हैं लगातार इसको कितने समय तक चला सकते हैं?
देखिए शर्मा जी, अगर चलाना चाहें तो आप इसको एक घंटा नहीं दो घंटे भी आप चला सकते हो, पर मशीन को आराम करना और जो इसमें कूलिंग सिस्टम होता है, बड़ी मशीनें होती है उसमें पानी का सिस्टम होता है या फिर कोई ठंडा करने के लिए रेफ्रिजरेटर लगाया जाता है, पर ये मशीन वो चीज़ है कि ये हवा से ठंडी होती है।
जी। अल्कोहल।
तो इसको ठंडा करने के लिए हमें नॉर्मली तरीके से अगर मशीन को आराम चाहिए है और लॉन्ग टाइम तक चलाना है तो आधा घंटा चलाओ आप, और आधे घंटे मतलब तीस मिनट, और तीस मिनट के बाद में इसको दस मिनट का ब्रेक देना है आपको।
अच्छा। अच्छा।
दस मिनट ब्रेक दो और फिर आप आधे घंटे इसको चलाओ। चाहे आप दिन में बारह घंटे तक कंटिन्यू यूज करो और आराम से आप इसकी जुताई करके काम कर सकते हो।
अच्छा, अब बात करते हैं ये जो आपने लगा रखा है सर, आ, इधर ये भी लग रहा है, इसका क्या कारण है, इसके बारे में बताएं थोड़ा सा।
ये एयर फिल्टर है शर्मा जी। एयर फिल्टर इसलिए डबल लगाया जाता है कि जब हम जुताई करते हैं या फिर खेत के अंदर गुड़ाई करते हैं तो वहाँ पे क्या होती है, मिट्टी डस्ट होती है जो उड़ती है ज़्यादा।
अच्छा। जी। बिल्कुल सही बात है।
कई क्या होता है कि अगर नॉर्मल हम जुताई करते हैं तो वहाँ पे पानी लगा करके फिर जुताई की जाती है, तो वहाँ पे होती है मिट्टी गीली होती है, और जो अगर खरपतवार निकालते हैं तो वहाँ पे मिट्टी ऊपर की होती है वो सूखी होती है, और जो सूखी मिट्टी में जुताई करेंगे तो मिट्टी उड़ती है, और मिट्टी उड़ने के बाद में डायरेक्ट इंजन पे जाती है तो इंजन को लोड पड़ता है।
जी। जी। जी।
इसलिए इसमें दो एयर फिल्टर लगाए गए हैं।
अच्छा।
एयर फिल्टर इसमें फर्स्ट में यहाँ लगाया गया है, जिससे आप फोम लगा करके लगाया जाता है इसमें, जिसको आप क्लीन करने के लिए है।
अच्छा।
पूरे दिन भर आप काम करो, उसके बाद में डस्ट आती है उसको साफ करके पेट्रोल से और वापस लगाओ तो वो उसी कंडीशन में तैयार हो जाता है कि दूसरे दिन वो एनर्जी मिल जाती है उसको काम करने की, जहाँ इंजन दबता नहीं है।
अच्छा,
इसलिए डबल एयर फिल्टर लगाए जाते हैं इसके अंदर।
अब बात करते हैं ये क्या दे रखा है सर, ये पीछे ये काय के लिए है?
ये ये सर इसका अटैचमेंट है जो मिट्टी चढ़ाने का काम करता है किसान भाई। इसको अगर जिसको किसान भाई को ज़रूरत है वो ही किसान भाई इस अटैचमेंट को ले सकता है।
जी।
बाकी अगर किसान भाई को ज़रूरत नहीं है मिट्टी चढ़ाने की, जहाँ जुताई करने का काम है, तो इस मशीन से आप जुताई कर सकते हैं।
जी।
जो रूटर वेटर लगा के भी आप जुताई कर सकते हैं, जो आपको साथ में दिया जाएगा डेढ़ फीट का रूटर वेटर।
अच्छा।
ऑयल डालना है, जैसे हम बाइक में ऑयल डाल दिए और एक महीने तक दो महीने तक आप चलाओ, वही सिस्टम इसमें है।
जी।
ऑयल डालना है और पेट्रोल डालो और चलाओ। ऑयल अगर बार बार डालने की प्रॉब्लम दूर कर दी हमने।
अच्छा, अब बात करते हैं जैसे किसान भाई इसको ले भी लेता है, उसको सर्विस कितने घंटे पर करनी चाहिए इसकी कम से कम?
देखिए ऑयल अगर हम डाल करके सर्विस की बात करते हैं तो सर्विस में आप इसको साफ़ सफाई कर सकते हो मेंटेन करने के लिए, जिससे आप पानी से भी इसको धो सकते हो और कपड़े से भी इसको साफ़ कर सकते हो, या फिर ब्रश है अपने तो उससे भी आप इसको मिट्टी डस्ट हटा सकते हो। बाकी सर्विस अगर करना है तो सर्विस में आपको ऑयल है, यहाँ पे ऑयल अलग चैम्बर दिया गया है जिसमें फोर स्ट्रोक में अलग मिलेगा आपको।
जी। जी।
इसमें आपको ऑयल डालना होता है। ऑयल डालने के बाद में आप इसको दस घंटे तक चलाओगे, दस घंटे के बाद में इसका ऑयल आपको चेंज करना है और नेक्स्ट टाइम अगर सर्विस करते हो दूसरी तो उसको पंद्रह घंटे के बाद में आप ऑयल चेंज करोगे। यहाँ ऑयल चेंज करना है और सर्विस में दूसरा दिया है, यहाँ पे गियर बक्सा होता है जो कंपनियां मशीन दे देती हैं पर उसकी सर्विस के बारे में कोई चर्चा नहीं करती है।
जी।
ये गियर बक्सा होता है, यहाँ पे ग्रीस पॉइंट होता है।
जी।
इस नट को आपको खोलना है, किसी से कोई जानकारी नहीं देनी है, नहीं पूछना है। आपको ये नट इसलिए दिया जाता है कि यहाँ पे कोई गियर ऑयल नहीं डाला जाता है, यहाँ पे आपको सिर्फ ग्रीस करना होता है।
जी।
ये नट खोलना है और आपके घर पे इंजेक्शन होता है या फिर ग्रीस गन है तो आप ग्रीस गन से इसमें ग्रीस करके और अपनी सर्विस खुद घर पे कर सकते हैं।
दूसरा मॉडल देख रहा हूँ, बहुत हैवी लुक के अंदर आपने तैयार करा है, इसके बारे में बताएं सर।
ये भी शर्मा जी आपको जो मॉडल देख रहे हैं ये फोर स्ट्रोक मॉडल है।
जी।
फोर स्ट्रोक मॉडल में इसी का सेम इंजन लगाया गया है, सारी चीज़ें सेम दी गई है। पर कुछ किसान भाइयों को क्या होता है कि फोर स्ट्रोक में जो प्राइस का है वो थोड़ा सा कॉस्टिंग लगता है, तो इंजन में सेम दिया हमने, इंजन में कोई फ़र्क नहीं डाला, पर थोड़ा सा प्राइस में फ़र्क डाला है कि किसान को एक हज़ार दो हज़ार रुपये सस्ता मिल जाता है।
जी।
तो किसान को वही चीज़ अगर हज़ार रुपये फैशन सी शो नहीं लगे और हज़ार रुपये की बचत हो जाती है, तो हमने इसकी थोड़ी सी लुकिंग है वो कम कर दी और इसमें प्राइस में सस्ता दे दिया कि किसान भाई इसको आसानी से ख़रीद सके।
अच्छा, अब बात करते हैं, जैसे ऐसा लग रहा है देखने में देने जैसे दोनों भाई हों, सेम।
ये दो देखने में आपको दोनों भाई हैं, इंजन भी इनके दोनों के सेम ही है।
जी।
ये भी फोर स्ट्रोक इंजन है, ये भी फोर स्ट्रोक है। इसमें भी हमने डबल एयर फिल्टर दिया था और इसमें भी हमने डबल एयर फिल्टर दिया है।
जी। जी।
वह इसमें रीज़न ये दिया है कि हमने कोस्टिंग के लिए यहाँ पे हमने जो लेवल पट्टा है वो मिट्टी लेवल करने के लिए वो लगा दिया था। इसमें आप घर पे भी एक रबड़ का पट्टा काट करके लगा सकते हो, जिस
इनकी गारंटी वारंटी क्या रहने वाली है सर?
अगर गारंटी वारंटी की बात करते हैं शर्मा जी, तो इसमें गारंटी नहीं वारंटी होती है। जो कभी चलते चलते मशीन को सर्विस की ज़रूरत पड़ जाती है, अगर कोई पार्ट्स ख़राब हो जाता है या रिपेयरिंग होती है तो रिपेयरिंग कंपनी भी आपको फ्री में करके देगी।
जी।
और अगर आप कोई पार्ट्स मंगवाते हैं तो पार्ट्स भी आपको होम डिलीवरी भिजवा दिया जाएगा। होम डिलीवरी आपको चार्ज फ्री रहेगा, उसका कोई चार्ज नहीं लगेगा, फ्री मिलेगा आपको और फ्री ही हम भिजवाएंगे।
वीडियो में बोल रहा फ्री। ऐसा तो नहीं होगा जैसे बाद में किसान भाई आपको कॉल करे, आपका स्टाफ कॉल ना उठाए।
नहीं नहीं नहीं, हमारा स्टाफ आपको कॉल भी उठाएगा, सर्विस भी देगा और कंपनी का जो नाम बता रहे हैं किसान एग्रो मैक्स कंपनी है।
जी, तो जो आपका स्टाफ है कॉल उठाएगा बिल्कुल।
बजे से लेकर के आपको शाम को छः बजे तक काम करते हैं, तो उसी टाइम पे आप कॉल कीजिए, उस टाइम पे आपको सारी जानकारी भी मिलेगी। अगर कोई प्रॉब्लम है तो उसका सॉल्यूशन भी होगा और अगर सर्विस में कोई प्रॉब्लम आ रही है या मशीन में कोई प्रॉब्लम आ रही है तो उसकी हर तरीके से आपकी सपोर्ट किया जाएगा।
अच्छा, अब बात करते हैं ये जो आपका तीसरा मॉडल मैं देख रहा हूँ, बहुत अच्छे लुक में आपने तैयार कराया सर, इसके बारे में जानकारी दें थोड़ी सी।
ये सर हमारा जो सबसे पुराना मॉडल है, फोर स्ट्रोक नहीं, ये स्ट्रोक टू स्ट्रोक है, जो फोर एच पी का ही मॉडल है।
अच्छा।
ये टू स्ट्रोक है जिसमें हम टूटी ऑयल पहले डाल करके और चलाते थे। ये इन मॉडलों से कहीं पावरफुल मॉडल है।
अच्छा।
ये पावरफुल मॉडल के साथ में लुकिंग वाइज भी यूनिक है और इसमें जो फीचर्स हैं वो भी इनसे ज़्यादा हैं।
जी। जी। अच्छा, तो क्या क्या फीचर इसके आ, इसमें क्या डिफरेंस है वो बताएं सर।
इसमें देखो, पहला काम तो है कि जो आप लुकिंग वाइज देख रहे हैं, ये लुकिंग हमने जो सेवन एच पी मॉडल है या फिर हम एट एच पी का मॉडल जो बड़े पावर वीडर होते हैं उसी के लुकिंग वाइज हमने ये तैयार किया है।
जी। जी।
इसमें आपको टूल बॉक्स है, टूल बॉक्स भी अलग से दिया जाता है कि आप अपना टूल रख सकते हैं रखा है। इसमें आप टूल किट साथ में रख सकते हैं, जिसमें अगर मशीन का कोई नट लूज हो जाता है जुताई करते टाइम पर तो आप इस टूल बॉक्स को इसके साथ में ही रख सकते हैं, पूरी सेफ्टी के साथ में। दूसरी चीज़ है जो ये हमारा हैंडल दिया गया है, ये हैंडल आपको एडजस्टेबल दिया गया है, जहाँ पे आप बच्चा चला रहा है तो भी आप इसको लूज करके डाउन कर सकते हैं।
जी।
अगर जिसकी हाइट कम है या ज़्यादा है, घर पे बहन है या फिर माता है अपनी या फिर पिता है जो बुजुर्ग है, वो चलाने में असमर्थ है तो भी इसको आसानी से चला सकता है और इजीली तरीके से चला सकता है। और उठाने में भी ये लाइट वेट है, तो इस 24 से 25 केजी का इस पूरी मशीन का वेट होता है, तो आप उठाकर भी एक स्थान से दूसरे स्थान तक ले जा सकते हो।
अच्छा, पेट्रोल की खपत क्या रहने वाली है सर इसकी?
ये पेट्रोल की अगर खपत की बात करते हैं तो ये प्रति घंटे का 600 ग्राम पेट्रोल लेगा जुताई के अंदर।
अच्छा,
अगर आप इसको खरपतवार में चलाते हैं तो ये प्रति घंटा 500 ग्राम का एमएल आपको लेगा। एक घंटे में 500 ग्राम पेट्रोल की खपत रहेगी इसके अंदर।
500 ग्राम में आराम से जुताई करेगा घंटे में।
500 ग्राम पेट्रोल के अंदर एक घंटा आराम से चलेगा ये।
अच्छा, तो इसकी सर्विस कितने घंटे पे करनी चाहिए किसान भाई को?
इसमें सर्विस का पेट्रोल डालना होता है, पेट्रोल के साथ में आपको टूटी ऑयल मिक्स करना होता है, वो कंपलसरी है, अनिवार्य है। आप पेट्रोल के साथ में अगर टूटी ऑयल मिक्स नहीं करते हैं तो ये इसका रिंग पिस्टन होता है वो जाम हो जाता है, जिसको इंजन सीज बोलते हैं।
जी।
और वो होने के बाद में किसान परेशान होता है कि मेरी मशीन में ये प्रॉब्लम आ गई, वो प्रॉब्लम आ गई। किसान भाइयों, पहले आप वीडियो की पूरी जानकारी लीजिए, मशीन लेने चलाने से पहले आप इसको पूरा जानकारी लो, उसके बारे में, इसकी सर्विस टाइम पूछो, कैसे सर्विस करनी है, क्या डालना है, क्या हटाना है, क्या लगाना है। इसमें टूटी ऑयल मिक्स करना है, हर बार करना है। और जो वो सेम प्रोसेस है, जो इसमें गेयर बक्सा होता है, गेयर बक्से में आपको यहाँ से नट खोल करके और ग्रीस करना होता है, जो आप आठ से दस घंटे के बाद में इसमें ग्रीस करोगे और हर आठ से दस घंटे चलाने के बाद में इसमें ग्रीस करना है आपको।
जी। अच्छा, बात करते हैं, ये तो बिना गेयरों के हैं सर सब।
ये सारे बिना गेयर हैं, जो आप घर पे किसी के पास में स्कूटर होता है या फिर स्कूटी होती है जिस पे आप रेस देते हैं और उसी स्पीड पे आप चलाते हैं।
जी।
किसानों को क्या होता है कि गियर का जो सिस्टम होता है वो समझ में नहीं आता है कि कैसे चलाना है, कैसे हटाना है। कई बार गियर डालना भूल जाते हैं, गाड़ी भग चलती है। तो इसमें आपको गियर का सिस्टम नहीं दिया गया है, इसमें सिर्फ आपको रेस दिया गया है। तो रेस को आप कम बत्ती करके और आसानी से चला सकते हैं।
तो इससे तो माताएं बहनें आराम से चला सकती हैं।
इसमें आप माता भी चला सकती है, बहन भी चला सकते हैं और बुजुर्ग पिता है वो भी चला सकता है। अगर छोटा भाई है तो वो भी आपका घर में जुताई कर सकता है और इसको चला सकता है।
अब मैं आपका ये मॉडल देख रहा हूँ सर, इस मॉडल की खासियत बताओ आप सर।
ये आपका फोर एच पी का ही मॉडल है, जो आपको इसमें फोर एच पी में ये थोड़ा इससे पावर में कम मिलेगा, पावर में भी कम मिलेगा, प्राइस में भी कम मिलेगा।
अच्छा।
तो जिस किसान के पास में थोड़ा बजट है, कम है, तो वो और छोटा काम करना चाहता है, जिसके पास में मतलब ही कि सौ गज या दो सौ गज का ज़मीन है, ज़्यादा ज़मीन नहीं है, तो वो इसको लेकर के अपना काम निकाल सकता है और उस, उस ज़मीन के अंदर अपनी सब्जी लगा सकता है, कुछ भी पैदा कर सकता है, पौधे लगा सकता है। तो उसके लिए ये सबसे बेस्ट होगा, अपना सस्ता भी होगा। वही रोटावेटर लगाया गया है, इसमें भी वही रोटावेटर हाइड्रोलिक है, हाइड्रोलिक सिस्टम से तैयार किया गया है। ब्लेडें आपके एक नंबर की काम करती हैं, ये नहीं है कि आप जुताई कर रहे हैं ब्लेडें इधर मुड़ गई उधर मुड़ गई, वो सिस्टम नहीं है इसके अंदर।
अच्छा, क्वालिटी का माल आप इसके अंदर तैयार कर रहे हैं।
क्वालिटी का बेस्ट क्वालिटी मिलेगी आपको। अगर कोई ऐसी ब्लेड आपको मिल जाती है कि बैंड हो गई तो आप उसको हमारे पास में लेकर के एक्सचेंज भी करा सकते हैं।
अच्छा, आपका ये नया मॉडल मैं देख रहा हूँ सर, इसकी तो लुक की बनावट भी कुछ अलग है, इसके बारे में बताएं सर।
ये सर ब्रश कटर इसको बोला जाता है। ब्रश कटर में इसको दूसरा ट्रैक्टर अगर आप बोले तो छोटू मिनी टेलर भी बोल सकते हैं, जो आजकल क्या होता है कि लोन के लिए तैयार किया गया है।
अच्छा। जी।
इसमें लोन के लिए इसलिए है कि यहाँ पे आपको ये जो टीमर लगाया गया है। ये टीमर होता है जैसे गार्डन होता है, गार्डन में हरी हरी दूब लगी हुई है, इसकी पत्तियां जो बड़ी बड़ी हो जाती हैं तो उसकी कटिंग करने के लिए इसको आप अटैचमेंट ये लगा करके इसको काम में ले सकते हैं। और दूसरा इसमें अगर आप जुताई करना चाहते हैं या फिर खरपतवार निकालना चाहते हैं तो ये अटैचमेंट होता है, इसमें आप डीप में ले जा करके इसको आप, इसका ही अटैचमेंट है, इसमें आप लगा करके और इसमें जुताई भी या गुड़ाई भी कर सकते हैं।
जी। अच्छा, इससे जुताई नराई गुड़ाई आराम से कर सकते हैं।
हाँ, इसमें ये सिर्फ लोन के लिए है, जैसे छोटा काम करने के लिए।
अच्छा, इधर जो रखा है ये सर, इधर जो रखा है ये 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 वाला।
ये ये भी इसी का अटैचमेंट है। जैसे ये आपको 12 इंची में आप इसको यूज कर सकते हैं। अगर इसमें आप छोटा और लेना चाहते हैं तो ये 10 इंची में आपको मिल जाएगा। और ये जो थ्री टी ब्लेड होती है ये भी आप इसी में लगा करके और जो जंगली घास होती है, बड़ी बड़ी खरपतवार हो जाता है या अपशिष्ट पौधे होते हैं, उनको इससे आप लगा करके हटा सकते हैं।
अच्छा, अब बात करते हैं सर इसके अंदर ये मैं देख रहा हूँ तीसरा पहिया सर, इसके बारे में बताएं सर। ये
ये ती, जो आप तीसरा पहिया देख रखा है, ये तीसरा पहिया इसलिए दिया गया है कि जब आप इसको चलाओ, चलाने के बाद में क्या होता है कि अगर आप चलाते चलाते इसको छोड़ भी देते हैं तो ये स्टॉप हो जाता है, मतलब अपनी कंडीशन में वहीं पे रुका रहेगा, न कि आपको छोड़ने के बाद में इधर गिर जाए।
जी। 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 अच्छा।
ये सपोर्ट करने के लिए दिया गया है। इसकी जो डस्ट होती है जो वायर पे लग जाती है या फिर कार्बोरेटर पे आ जाती है, स्टार्टर पे आ जाती है, तो कपड़े से इसको साफ़ करना है, वॉश करना चाहो आप तो पानी से इसको धो भी सकते हो आप।
जी। अच्छा, अब लास्ट आपका मॉडल मैं देख रहा हूँ, इसके बारे में जानकारी दें सर थोड़ी सी।
ये छोटू ट्रैक्टर है, मिनी टेलर बोल सकते हैं। ये भी इसी सीरीज का एक हिस्सा है जो मिनी ट्रैक्टर के नाम से जाना जाता है। जो ये ट्रैक्टर है जो तिरसठ सीसी का छोटू टीलर है, इसको आप घर पे काम में ले सकते हैं।
जी।
जैसे आपके पास में छोटा घर पे लोन लगाना है या गार्डन तैयार करना है, उसके लिए आप इसको यूज कर सकते हैं। और अगर आप घर पे जो सेफली तरीके से धनिया लगाना चाहते हैं सब्जी में डालने के लिए या फिर कुछ वेजिटेबल्स लगाना चाहते हैं नॉर्मली, तो आप इसको यूज कर सकते हैं। ये
अच्छा, आज कीमत क्या करने वाले हैं सर?
इसकी कीमत की अगर बात करते हैं तो सबसे सस्ता पावर वीडर जो रेटें नहीं दी हैं किसान भाइयों ने, किसी ने रेटें दे रखी है अट्ठाईस हज़ार दे रखी है, किसी ने तीस हज़ार रेटें दे रखी है, इसकी जो रेटें दे रखी हैं वो सबसे सस्ती रेटें मिलेंगी। फोर स्ट्रोक इंजन की सबसे सस्ती रेटें मिलेंगी, मात्र आपको छब्बीस हज़ार रुपये में ये पावर वीडर छोटू ट्रैक्टर मिल जाएगा आपको।
छब्बीस हजार रुपये में।
छब्बीस हज़ार में आपको घर तक भिजवा के देंगे। छब्बीस हज़ार में आपको होम डिलीवरी चार्ज भी आपका फ्री रहेगा।
अच्छा, साथ में क्या मिलने वाला भैया?
आपको छब्बीस हज़ार रुपये देना है। इसको साथ में जो मशीन लगा के दे रहे हैं, इसके साथ में आपको नौ इंची का रीजर साथ में मिलेगा, आपको रोटरवेटर साथ में मिलेगा और एक मिट्टी लेवल करने का जो पट्टा है हम वो हम आपको साथ में लगा के देंगे।
जी। अच्छा, अब ये दूसरे मॉडल की कीमत बताएं सर।
इसकी कीमत आपको मात्र पच्चीस हज़ार रुपये में आपको मिल जाएगा। ये होम डिलीवरी पच्चीस हज़ार में भिजवाएंगे आपको सर।
अच्छा। और सर ये तीसरा मॉडल मैं देख रहा हूँ, इसकी कीमत बताएं सर।
ये आपको बाईस हज़ार रुपये में मिलेगा, होम डिलीवरी फ्री रहेगी इसकी आपको।
अच्छा, और उसके बाद वो जो देख रहा हूँ सर।
ये जो आपको मिलेगा मात्र इक्कीस हज़ार रुपये में मिलेगा, ये भी आपको होम डिलीवरी फ्री रहेगा सर।
अच्छा, और ये जो मॉडल है इसके बारे में बताएं सर।
ये आपको सोलह हज़ार रुपये में मिलेगा, जिसको ट्रॉली और या फिर ट्रॉली ब्रश कटर बोला जाता है।
अच्छा, और ये लास्ट मॉडल आपकी, इसकी क्या कीमत है?
ये आपको तेरह हज़ार रुपये में मिलेगा, ये आपको होम डिलीवरी फ्री रहेगा।
अच्छा, किसान भाइयों को कीमत तो आपने बता दी, जो हमारा स्क्रीन शॉट देख के आपके पास आएंगे उनको क्या छूट करने वाले हैं सर?
अगर में हज़ार रुपये का डिस्काउंट दिया जाएगा, चाहे वो मशीन ले और चाहे ये मशीन ले, हर मशीन पे आपको हज़ार रुपये का डिस्काउंट दिया जाएगा।
तो किसान भाइयों, सर ने इतनी अच्छी जानकारी दी है मिनी पावर वीडर के बारे में और कैसा काम करने वाले हैं, पूरी जानकारी वीडियो के अंदर है और भारतवर्ष में सबसे सस्ते मिलने वाले हैं। आज की दी हुई जानकारी किसान भाई अच्छी लगी हो तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। जय जवान जय किसान, धन्यवाद।